Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे नेचुरल गैस और क्रूड ऑयल के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम लोग देख लेंगे नेचुरल गैस के बारे में, फिर आते हैं क्रूड ऑयल के बारे में देखेंगे। बट उससे पहले हम लोग देख लेंगे कि कल के मार्केट में हम लोगों ने क्या डिस्कशन किया था और कैसी ट्रेड्स हम लोग की यहाँ पे हम लोग को मिली थी। नेचुरल गैस की बात की जाए तो नेचुरल गैस में हम लोगों ने डिस्कशन किया था कि इन वाले लेवल्स के ऊपर हम लोग यहाँ पे प्रॉपरली बाइंग कर सकते हैं। बट एक तरह से अगर देखा जाए तो मार्केट थोड़ी सी वॉलेटाइल थी, हम लोग को पहला टारगेट मिल तो गया, बट क्योंकि मार्केट थोड़ी सी वॉलेटाइल थी तो ऐसे सिचुएशन में प्रीमियम जो होता है मार्केट में वो जल्दी जल्दी जाता है, तो बहुत बड़ा प्रॉफिट इस केस में नहीं हो पाता है। मतलब अगर देखा जाए सिंगल कैंडल जो हम लोग को टारगेट दे पाएगी वो ज़्यादा होता है कंपेयर टू अगर यहाँ पे धीमे धीमे मार्केट जाए ऊपर। तो option trading में ये हमेशा एक चीज़ होती है, इसको हम लोग को ध्यान देना पड़ता है। टारगेट मिला बट ऐसा कोई हम लोग को बहुत बढ़िया इसके अंदर ट्रेड नहीं मिल पाई कल। सेम केस यहाँ पे क्रूड ऑयल के साथ हुआ था हम लोग का। क्रूड ऑयल में अगर देखा जाए तो इन वाले लेवल्स के नीचे हम लोग को एक डाउन साइड की ट्रेड एग्जीक्यूशन तो मिल गया था, बट यहाँ पे अगर देखा जाए तो उसके बाद हम लोग का स्टॉप लॉस हिट हो गया था यहाँ पे। और उसके बाद मार्केट अपसाइड पे भी अगर देखा जाए तो एक बार को क्लोजिंग जरूर दी थी, लेकिन अगर देखा जाए तो स्टॉप लॉस यहाँ पे बहुत नीचे था, तो अपसाइड की ट्रेड हम लोग की इनिशिएट यहाँ पे नहीं हो पाई। अब यहाँ पे अगर देखा जाए नेचुरल गैस में आज के दिन की अगर बात की जाए, वैसे हम लोग स्टार्ट करते हैं क्रूड ऑयल से क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा बेटर ट्रेड नज़र आ रही है और चांसेस है कि ट्रेड निकल भी सकती है यहाँ पे, तो इसलिए पहले इसको डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे आज के दिन पे अगर देखा जाए तो 6410 हम लोग का एक बहुत अच्छा लेवल नज़र आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे मार्केट अगर देखा जाए तो पहले भी रिजेक्शन ले चुकी है, आज के दिन पे भी यहाँ पे रिजेक्शन लिया और उसके बाद अगर देखा जाए तो एक बार को थोड़ा सा यहाँ पे कंसोलिडेट भी की है इसी लेवल पे, तो मतलब इस लेवल पे होल्ड कर रही है, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं ये है कि अगर ये वाले लेवल्स ब्रेक करती है क्रूड ऑयल तो उसके बाद हम लोग को एक ट्रेड ठीक ठाक यहाँ पे अपसाइड डायरेक्शन पे मिल सकती है। एक हम लोग अगर देखा जाए तो टारगेट यहाँ पे 6458 का हम लोग को मिल सकता है। उसके बाद अगर कोई डिसेंट टारगेट हम लोग चेस करना चाहे तो हम लोग अपसाइड पे यहाँ पे 6511 का भी एक ट्रेड ले सकते हैं। ये भी एक लेवल हो सकता है, बट अगर नोटिस करो तो ये हमारी एक क्लोजिंग पॉइंट है, तो इसको हम लोग बहुत ज़्यादा अभी वेटेज नहीं देंगे। अभी इस वाले स्विंग को थोड़ा सा हम लोग ज़्यादा वेटेज दे सकते हैं, जो 6505 वाले लेवल से या 6510 आसपास इस लेवल लेवल पे देखा जाए तो हम लोग को एक टारगेट बन सकता है। अब डाउन साइड की अगर बात की जाए तो डाउन साइड पे एग्जीक्यूशन बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं होना चाहिए। डाउन साइड पे अगर देखा जाए तो इन वाले लेवल्स के नीचे मतलब six thousand three hundred eighty four के नीचे अगर मार्केट क्लोजिंग देती है, क्यों क्यों क्लोजिंग देती है? क्योंकि यहाँ पे अगर देखा जाए तो यहाँ पे एक बार को सपोर्ट ले रही है, यहाँ पे छोटा सा एक स्विंग बना हुआ है, तो अगर मार्केट इसके नीचे जाती है तो हम लोग को फिर डाउन साइड की ट्रेड्स मिल सकती हैं। एक काफ़ी छोटा सा टारगेट हम लोग का ये हो सकता है, तो इसको हम लोग एज अ टारगेट ना मान के एक छोटा सा सपोर्ट मान सकते हैं। यहाँ पे इसको अभी हम टारगेट नहीं ले रहे हैं। अगर यहाँ पे मार्केट आके सपोर्ट ले लेती है इन केस, तो थोड़ा बहुत यहाँ पे पोजीशन बुकिंग कर सकते हो, या बेटर केस होगा कि अपना स्टॉप लॉस अपना ले आके एंट्री पॉइंट पे लगा देना, ठीक। अब उसके बाद अगर देखा जाए तो टारगेट हम लोग फिलहाल अभी एक ही ले रहे हैं 6299 का। डाउन साइड पे अगर देखा जाए तो ये काफ़ी अच्छा टारगेट हो सकता है। कल वाले लेवल्स जिसको हम लोग breakout ब्रेक डाउन वाले लेवल मान रहे थे, वो आज के यहाँ पे डाउन साइड का टारगेट होगा। ये वाले लेवल्स अभी हटा दे रहे हैं ताकि कंफ्यूजन ना हो आपका बीच वाला, लेकिन इसको आप लोग जरूर अपने सिस्टम पे मार्क करके रखना।
एक बार ये वाले लेवल्स ब्रेक कर लेती है मार्केट, तब हम लोग को डाउन साइड पे बड़े मोमेंटम्स भी देखने के लिए मिल सकते हैं। फॉर इंस्टेंस यहाँ पे अगर देखा जाए तो फिर हम लोग को ये वाला टारगेट मिलने में भी बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, जो कि 6191 का है। अब हो सकता है ये थोड़ी सी पोजिशनल कह सकते हो ट्रेड चली जाए, लेकिन एक तरह से अगर देखा जाए तो इन वाले लेवल्स के बीच में कोई भी यहाँ पे बड़ा सपोर्ट नहीं है। तो ये काफ़ी अच्छी और अट्रैक्टिव ट्रेड हम लोग के लिए बन सकती है। बट देखने वाली बात है कि मार्केट एक्चुअली में यहाँ पे इन वाले लेवल्स को ब्रेक करती है या हम लोग को ऊपर साइड ही ट्रेड मिलती है। अब यहाँ पे फिलहाल चलते हैं नेचुरल गैस पे। नेचुरल गैस में अगर देखा जाए तो नेचुरल गैस में जो हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कस किया था कल वाले लेवल्स, वो अभी भी प्ले कर रहे हैं। तो अभी हम लोग को यहाँ पे फ्रेश लेवल की एटलीस्ट ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे एक चीज़ नोटिस किया जाए तो यहाँ पे लोअर लोज और लोअर हाइज यहाँ पे नेचुरल गैस लगातार लगाई जा रही है। एक तरह से देखा जाए तो यहाँ पे डाउन ट्रेंड के अंदर ही हम लोग को फिलहाल नजर आ रहा है। बट ये है कि मोमेंटम हम लोग को डाउन साइड पे बहुत ज़्यादा नहीं मिल रहा है अभी के लिए। फिलहाल अगर देखा जाए पिछले दो बारी से, तो अभी क्या करना चाहिए अभी के लिए देखेंगे हम लोग की यहाँ पे रीजनिंग बहुत सिंपल होगी। अभी के लिए डाउन साइड पे वाले स्विंग्स हम लोग मार्क करके चलते हैं। अगर मार्केट इसके नीचे अगर चली आती है तो हम लोग डाउन साइड पे ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। लेकिन देखो दिक्कत क्या है ना कि दिक्कत ये आ जाएगी तब मार्केट मान लेते हैं कि यहाँ से एक बार को ऊपर लंबी चली जाए, जब मार्केट पूरा एक तरह से अच्छा खासा पुल बैक ले ले उसके बाद धीमे धीमे नीचे आ रही है फिर ब्रेक कर रही है, तो उस केस में होता क्या है कि टारगेट हम लोग का छोटा हो जाता है और उसमें हम लोग को प्रॉपर ट्रेड डाउन साइड की नहीं मिल पाती है। तो अगर मान लेते हैं कि मार्केट ऊपर चली जाती है, breakout दे देती है, breakout देने के बाद यहाँ पे मार्केट धीमे धीमे वॉलेटिलिटी दिखा रही है, फिर ऊपर जाने के बाद काफ़ी देर बाद नीचे आती है, तो उस केस में आपको डाउन साइड की ट्रेड लेने की जरूरत नहीं, उस केस में आप लोग फिलहाल इग्नोर कर देना। बट यहाँ पे टॉप पे मान लेते हैं कि कोई सेलिंग पैटर्न बन गया, head and shoulder M pattern वगैरह बन गया, तो उस बेसिस पे आप लोग टॉप पे जरूर एक बार को एंट्री मार सकते हो। टारगेट हमारे डाउन साइड पे अगर लोगे फिर तो उस केस में 150 वाले लेवल्स के आसपास के आपके आ जाएंगे। अभी के लिए मानते हैं कि यहाँ पे डब्ल्यू पैटर्न बन जाता है बॉटम पे, तो हम लोग फिर यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं डाउन साइड के लिए, मतलब सॉरी अप साइड के लिए। टारगेट्स हमारे पहले होंगे यहाँ पे 153 के और दूसरे टारगेट्स यहाँ पे होंगे हमारे 155 के। अभी के लिए ये फिर तीसरा टारगेट इग्नोर कर देना, क्योंकि छोटे-छोटे वाले लेवल्स जब होते हैं तो मार्केट बहुत ज़्यादा तेज़ी से ऊपर नहीं जा पाती है। तो दो टारगेट्स लेके साथ में चलना और डाउन साइड पे हम लोग जो कल टारगेट बात कर रहे थे 144 वाले लेवल्स के, अभी भी सेम रहेंगे। फिलहाल इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Okay bye.